Hi everyone, welcome back to this new video. इस वीडियो में हम करने वाले हैं leetcode problem of the day, question 752, open the lock. So the question is, you have given a lock in front of you with four circular wheels. ठीक है, तो हमें एक लॉक दे रखा है जिसमें फोर सर्कुलर व्हील्स हैं। Each wheel has ten slots, zero की जीरो से लेकर नाइन तक है। The wheel can rotate freely and wrap around. For example, हम नाइन को जो है कन्वर्ट कर सकते हैं ज़ीरो को, एंड ज़ीरो को कन्वर्ट कर सकते हैं नाइन पर। Okay, each move consist of turning one wheel slot. Okay, तो जैसे आपने देखा होगा जो सूट केसेस होते हैं, ठीक है, तो कुछ कुछ सूट केसेस में हमारा एक जो लॉक का सिस्टम होता है उसमें व्हील टाइप के सिस्टम्स होते हैं। जैसे यहाँ पे ऐसे व्हील्स होते हैं, तो ऐसे हमें जो है चार व्हील्स दे रखे हैं, एक दो तीन चार। ठीक है, अगर मैं इनको थोड़ा और अच्छे से ड्रॉ करूँ तो हमें कुछ ऐसे व्हील्स दे रखे हैं। एक व्हील ये हो गया, देन एक व्हील ये हो गया, है ना, एक व्हील हो गया ये, एंड एक लास्ट वाला व्हील हो गया ये। ओके, एंड अब जो इसमें नंबर्स दे रखे हैं वो मेरे को दे रखे हैं ज़ीरो से लेकर नाइन तक के बीच में। ठीक है, तो मेरे को जैसे आ, यहाँ पे मेरे को नंबर दे रखे हैं ज़ीरो वन ऐसे करके होते हैं ना, जिनको आप रोटेट करते हो, ज़ीरो वन टू थ्री ऐसे लेके नाइन तक दे रखे हैं मेरे को नंबर्स। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कह रहा है कि the lock initially starts at zero zero. ठीक है, यानी कि इन सबके जो नंबर्स है इनिशियली उन सब में ज़ीरो आ रहा होगा, तो यानी इसमें भी ज़ीरो आ रहा होगा, इसमें भी ज़ीरो आ रहा होगा, इसमें भी ज़ीरो आ रहा होगा, एंड इसमें भी ज़ीरो आ रहा होगा। ठीक है, and represent a start, you are given a list of dead ends, जिसमें डेड एंड्स दे रखे हैं, meaning if a lock display any of these codes, तो हमारा व्हील जो है वो रोटेट करना स्टॉप हो जाएगा और हम उसको कभी खोल नहीं पाएंगे। ठीक है, तो हमें डेड एंड्स में ये दे रखी है एक इनपुट एरे। डेड एंड्स में जो इनपुट एरे है इसमें हमें कुछ नंबर्स दे रखे हैं इन फॉर्म ऑफ स्ट्रिंग्स। तो अगर मेरे ये नंबर्स आ गए तो मेरा लॉक जो है उस वक्त वो लॉक हो जाएगा और मैं उसको फिर रोटेट नहीं कर पाऊँगा। जैसे ज़ीरो टू ज़ीरो वन है, तो जैसे इस केस में मेरा ज़ीरो आ गया, ठीक है, एंड इस इस वाले लॉक में आ गया, जैसे इसमें मेरा आ गया लेट से ज़ीरो, इसमें आ गया मेरा टू, इसमें आ गया मेरा ज़ीरो, एंड इसमें आ गया मेरा वन। तो अगर मेरा कभी भी ऐसा पैटर्न आया तो मेरा जो ये व्हील्स हैं ये लॉक हो जाएंगे, इनको मैं फिर रोटेट नहीं कर सकता। ठीक है, आगे क्या कह रहा है वो, आ, तो हमें एक टारगेट दे रखा है, represent the value of the wheels that will unlock the lock. ठीक है, return the minimum number of turns required to open the lock और माइनस वन रिटर्न कर देना अगर पॉसिबल नहीं है। तो इस केस में जो टारगेट दे रखा है वो दे रखा है ज़ीरो टू ज़ीरो टू, मतलब कि अगर मेरे को कोई ऐसा पैटर्न मिल गया ज़ीरो टू एंड ज़ीरो टू, तो मेरा लॉक जो है वो अनलॉक हो जाएगा और मैं अपना सूट केस जो है वो खोल सकता हूँ। ठीक है, तो अब मेरे को ये पैटर्न बनाना है। ठीक है, तो मिनिमम कितना टाइम लगेगा या मिनिमम कितने स्टेप्स लगेंगे ये पैटर्न बनाने में। तो मेरे को इनिशियली दे रखे हैं ज़ीरो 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 ज़ीरो, है ना, मेरे को दे रखा है ज़ीरो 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 एंड ज़ीरो। तो मैं बेसिकली क्या कर सकता हूँ, मैं एक बार में सिर्फ एक ही व्हील को रोटेट कर सकता हूँ। तो जैसे अगर मैं फर्स्ट ज़ीरो के लिए करूँ तो मैं इसके लिए क्या कर सकता हूँ, देखो हर व्हील के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, ठीक है। वो कौन से दो ऑप्शंस हैं कि या तो मैं इस ज़ीरो को कर दूँ वन, यानी इंक्रीमेंट कर दूँ एक से, या मैं इसको कर दूँ डिक्रीमेंट। तो अगर ज़ीरो को मैं डिक्रीमेंट करूँगा तो वो घूम के नाइन में आ जाएगा क्योंकि सर्कुलर वे में चल रहा है। तो इसको अगर मैं थोड़ा और अच्छे से लिखूँ तो इसके लिए मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो ये कन्वर्ट हो जाएगा वन में या तो ये कन्वर्ट हो जाएगा नाइन में, ठीक है। सिमिलरली इसके लिए मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो ये कन्वर्ट हो जाएगा वन में यानी इंक्रीमेंट कर दिया मैंने, या तो ये कन्वर्ट हो जाएगा नाइन में यानी डिक्रीमेंट कर दिया मैंने। सिमिलरली यहाँ पर भी या तो ये वन में कन्वर्ट होगा या तो ये नाइन में कन्वर्ट होगा। एंड फॉर लास्ट वन ये भी मेरा या तो वन में कन्वर्ट होगा या तो मेरा नाइन में कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर एक स्टेप परफॉर्म कर लिया। तो मैंने देखा कि यार मेरे को मिल नहीं रहा अभी भी वो पैटर्न है ना, ज़ीरो टू ज़ीरो टू वाला पैटर्न मेरे को मिला नहीं। तो मैंने यहाँ पर एक लेवल अपने बढ़ा दिया, यानी कि एक टर्न मैंने कर लिया है। मेरे को नंबर ऑफ टर्न्स पता करने ना एंड में, return the total number of turns लिखा हुआ है, ठीक है। मेरे को टोटल नंबर ऑफ टर्न्स पता करने हैं, तो ये तो मेरे को मिला नहीं। तो अगर मैं इनिशियली यहाँ पे देखूँ, अगर मैं यहाँ पर इनिशियली मेरा ज़ीरो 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 था, तो अगर मैं इसको ऐसे कंसिडर करूँ तो इस वाले को मैं एक बार फिक्स रख दूँ, यानी कि अगर मैं ऐसे कर दूँ ज़ीरो को मैंने फिक्स रख दिया और सेकंड वाला जो है उसको इंक्रीमेंट कर दिया, एंड then मैंने यहाँ पे कर दिया ज़ीरो ज़ीरो, यानी यहाँ पे देखो इसका इसको मैंने फिक्स रखा एंड इसका मैंने यहाँ पे ज़ीरो, इसका मैंने उठा लिया यहाँ पे वन एंड बाकी इन दोनों को मैंने उठा लिया ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। क्योंकि मेरे पास दो दो चॉइसेस है ना, बट एक पॉइंट ऑफ टाइम पर एक बार में मैं बस एक ही चॉइस को इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ, या तो मैं किसी को बढ़ा रहा हूँ या तो किसी को कम कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसका लेवल आ गया मेरा वन, एक बार मैंने कर दिया। अब जो अगला है लेवल उसमें मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे को बनाना है zero two zero two zero two zero two, ठीक है। तो मैंने ये वाली पोजीशन जो थी इसमें मैं वन तक तो मैंने कर दिया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसको मैं ऐसे भी कर सकता हूँ कि इसको मैंने फिर से बढ़ाया तो यह जाएगा ज़ीरो टू ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो मेरे को ज़ीरो टू तो मिल गया और ये करने में मेरे को लग गए दो लेवल्स या दो टर्न्स लग गए मेरे को। अब मैं अगर इसको ऐसे करूँ कि zero two and zero one and इसमें लग गए मेरे को तीसरे टर्न्स, ठीक है। बट यहाँ पे जो zero two and zero one है, यहाँ पे देखो zero two and zero one आ गया डेड एंड में, तो भाई ये तो डेड एंड में ना आ गया, तो अब क्या हुआ, ख़त्म हो गया सब, ठीक है। मैं अब अपना जो है व्हील उसे रोटेट ही नहीं कर सकता। यहाँ पे लिखा था ना कि अगर मैं जैसे डेड एंड पे पहुँचा तो lock display any of this को the wheels will stop turning and you will unable to open it. तो अब तो मैं इसको ओपन ही नहीं कर सकता भाई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला जो मैंने स्टेप लिया था ये गलत स्टेप था, इसको मुझे परफॉर्म नहीं करना था। तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पर भाई, अभी मैंने जो है लास्ट वाले को करा ना इंक्रीमेंट, तो उसको मत करो ना यार, उससे पहले और भी तो दो ऑप्शन है मेरे पास।
मैं क्या करता हूँ, इसको कर देता हूँ ये वाला जो है, और इसको ज़ीरो ही रख देता हूँ, ठीक है। तो अब मेरे को मिल गया तीन लेवल्स। मतलब क्या है कि मेरे को इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करने के बाद जो भी मिल रहा है ना, मेरे को चेक करना है अपने डेड एंड्स में कि कहीं मैं डेड एंड तो नहीं आ रहा। तो डेड एंड आ गया तो वो तो मैं चाहिए नहीं ना, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को तीन लेवल्स मिल गए। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब अगर मैं इसको इंक्रीमेंट करूँ ज़ीरो वन एंड then इसको मैं फिर से इंक्रीमेंट कर देता हूँ। अब ये जो ज़ीरो टू वन वन है ये डेड एंड में प्रेजेंट नहीं है, देखो ध्यान से, इसमें प्रेजेंट नहीं है, तो मतलब कि ये एक वैलिड पैटर्न है, इसको मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो उसके बाद मैं क्या करना है मेरे को, अब मेरे को उसको टू बनाना था, तो एक बार फिर से कर दो भाई इंक्रीमेंट, ठीक है। तो अब मेरे को कितने लेवल्स हो गए मेरे, पाँच बार मैंने उसको टर्न कर लिया है। और लास्ट वाली टर्न में क्या कर सकता हूँ, इसको मैं ज़ीरो बना सकता हूँ ये वाला जो है। तो मैंने क्या करा, ज़ीरो टू, इसको मैंने डिक्रीमेंट कर दिया, तो ये मैंने बन गया ज़ीरो एंड टू, और मेरे को मिल गया मेरा पैटर्न जो मेरे को रिक्वायर्ड पैटर्न था, और ये मैंने कर दिया इसको सिक्स, ठीक है। तो मेरा जो सिक्स लेवल्स मेरे को परफॉर्म करने पड़े, सिक्स बार मेरे को व्हील को टर्न करना पड़ा, तब जाके मेरे को मेरा टारगेट मिला है, और मेरा जो बैग है वो अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका आउटपुट आ गया मेरा सिक्स, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसको मेरे को करना क्या है, तो देखो मैंने क्या बताया था कि हर हर क्या बोल सकते हो आप, हर एलिमेंट या फिर हर पैटर्न के लिए, हर पैटर्न का जो मेरे पास एलिमेंट मिल रहा है मेरे को, या ज़ीरो ज़ीरो जो मिल रहे हैं मेरे को, उसके लिए मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं इसको इंक्रीमेंट कर रहा हूँ या तो मैं डिक्रीमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे ये मेरे को फर्दर मिल गए मेरे को ज़ीरो नाइन है ना, इसको मैं फर्दर और दो इंक्रीमेंट्स में कर सकता हूँ, ऐसे वन से मैं टू में जा सकता हूँ, है ना, ऐसे करके, और मेरे को ऑप्शंस मिल जाएंगे, फिर और मिल जाएगा, तो मैं अपने लेवल्स को बढ़ाए जा रहा हूँ, ठीक है। तो वो बहुत बड़ी एक ट्री बन जाएगी, तो उसको मैं पूरा ड्रॉ नहीं कर रहा, बट आप समझ गए कि हर लेवल के लिए ना मेरे पास जो क्या कहते हैं नंबर ऑफ चॉइसेस हैं वो बढ़ती जा रही हैं, है ना। तो मैं इसको बेसिकली सॉल्व कैसे कर सकता हूँ, यहाँ पे मैंने इसका कोड लिखा हुआ है, इसको मैं कर सकता हूँ with the help of graphs, है ना। ग्राफ से मैं कैसे सॉल्व कर सकता हूँ वो मैं भी बताता हूँ आपको। देखो पहले जो मेरी इनिशियल स्टेट है वो ज़ीरो ज़ीरो है, जहाँ से मुझे स्टार्ट करना है, और मैंने नंबर ऑफ टर्न्स पता कर लिया जो कि मेरा फाइनल आंसर बनेगा, यानी नंबर ऑफ टर्न्स को मैं रिटर्न करा रहा हूँ, है ना। और यहाँ पे अगर मेरे को कोई भी मेरा आंसर नहीं मिलता तो मुझे माइनस वन रिटर्न कराना है, यानी कि इम्पॉसिबल है उस टारगेट को अचीव करना, ठीक है। अब मैंने क्या करा, यहाँ पर एक अनऑर्डर सेट बनाया जिसमें मैंने अपने डेड एंड्स को पता कर लिया, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे इनको, मैं क्या कर रहा था, जो मैं अपने पैटर्न्स बना रहा था ना, तो मैं चेक कर रहा था कि भाई डेड एंड में प्रेजेंट है या नहीं है। तो उसके लिए मैंने एक इन जो मेरे डेड एंड्स दे रखे हैं ना क्वेश्चन में, उसको मैंने एक सेट में डाल दिया, ठीक है। सेट में क्यों डाला, क्योंकि सेट में मेरे को ट्रेवर्स करना ईजी होता है, चेक करना कि आ, मतलब फाइंड करना कि मेरे जो डेड एंड्स है वो उसमें प्रेजेंट हुए हैं या नहीं है, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन को मैं कैसे कर सकता हूँ, देखो आ, ये जो मेरे को आंसर्स मिल रहे हैं ना ये वाले, इनको आप एज्यूम करो कि ये एक ग्राफ के नोट्स हैं, है ना। जैसे अभी देखो मैं एक चीज़ बताता हूँ कि मेरे पास जो इनिशियली स्टेट थी वो थी ज़ीरो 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 ज़ीरो, ठीक है। अब ये जो ज़ीरो है इसको मैं, ये इसकी कितनी स्टेट्स हो सकती हैं, ये या तो मेरा ज़ीरो में जा सकता है या तो मेरा वन में आ सकता है, मतलब यहाँ पे ज़ीरो आ सकता है, वन आ सकता है, टू आ सकता है, और ऐसे करते करते मेरा नाइन आ सकता है। यानी कि इसके लिए मेरे पास टेन पॉसिबिलिटीज़ हैं, ठीक है। मेरे पास हैं इसके लिए टेन पॉसिबिलिटीज़। सिमिलरली इसके लिए भी मेरे पास हैं टेन पॉसिबिलिटीज़, यानी कि ये टेन वैल्यूज़ को ले सकता है। सिमिलरली इसके पास भी है टेन पॉसिबिलिटीज़, इसके पास भी है टेन पॉसिबिलिटीज़। तो टोटल पॉसिबिलिटीज़ कितनी हो सकती है मेरी, ten to ten into ten into ten into ten, यानी कि ten to the power four हो सकती है, है ना। तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ ten to the power four, यानी कि मैंने जो बताया कि मेरे पास जो ग्राफ के नोट्स बन रहे हैं तो वो कितने नंबर नोट्स हो सकते हैं, मेरे ten to the power four nodes हो सकते हैं, ठीक है। इमेजिन करो कितने सारे नोट्स हैं। Ten to the power four nodes में मेरे को पता करने हैं वो वाले नोट्स जिनके थ्रू जाके मैं शॉर्टेस्ट टाइम पीरियड में अपना टारगेट अचीव कर सकता हूँ, ठीक है। तो भाई मेरे को ट्रैवर्स करना है ग्राफ को, जो ट्रैवर्स करने के लिए मेरे पास डी एफ एस होता है या BFS होता है, बट यहाँ पर हम BFS यूज़ कर रहे हैं। BFS क्यों यूज़ कर रहा हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पर देखो इनिशियली जो मेरा था ज़ीरो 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 था, तो मैंने ज़ीरो में जो सेकंड वाला था उसको इंक्रीमेंट करके मैंने कर दिया वन, यानी यहाँ पर मेरे पास जो था ज़ीरो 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 ज़ीरो, इसमें मैंने क्या करा, इस वाले को इंक्रीमेंट कर दिया और इसको कर दिया वन, बाकी और मैंने किसी को नहीं छेड़ा, ठीक है। तो अगर ये मेरी ग्राफ की एक नोड है तो इसका जो नेबर होगा वो तो यही होगा ना। ये क्यों होगा नेबर, क्योंकि इस इस ग्राफ के ना चार नेबर्स होंगे। देखो ध्यान से, इस ग्राफ के चार नेबर्स कौन से हो सकते हैं। अगर मैं इसको एक नोड एज्यूम कर लूँ तो इसका एक नेबर हो सकता है जिसमें मैंने इस पहले वाले को इंक्रीमेंट करा और बाकी सबको मैंने ऐसी एज इट इज रख दिया, ठीक है। सिमिलरली इस ग्राफ का एक और नेबर हो सकता है जिसमें मैंने इसको इंक्रीमेंट करा तो ये हो जाएगा ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। एक और नेबर हो सकता है इसका जिसमें मैं लास्ट वाले को इंक्रीमेंट कर रहा हूँ तो ये हो जाएगा मेरा ज़ीरो, सॉरी लास्ट वाले को नहीं, सेकंड वाले को, मतलब जो सेकंड लास्ट वाला है, और एक और नेबर होगा इसका लास्ट वाला जो इन मैं इंक्रीमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मैंने कर दिया इंक्रीमेंट, ठीक है। इंक्रीमेंट करने के बाद मेरे को इसके चार नेबर्स मिले। सिमिलरली इसके चार और नेबर्स होंगे, वो चार और नेबर्स होंगे जिसमें मैं इनको डिक्रीमेंट कर रहा हूँ। तो हर नोड के ना मेरे को कुछ कुछ नेबर्स मिल रहे हैं, उन नेबर्स में जो ट्रैवर्स करके मेरे को पता करना है अपना शॉर्टेस्ट पाथ, तो उसके लिए तो मैं यूज़ करता हूँ BFS। मैंने BFS में मतलब क्या हो सकता है कि आप जो है नेबर्स से पूछ रहे हो कि भाई मेरे को कहाँ जाना है और फिर आप ट्रैवर्स करते हुए जा रहे हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए भाई आप जो है रास्ता भटक गए, है ना, अब आपको आपको पता नहीं, आप सीधे सीधे बस चलते जा रहे हो, तो आपको बीच में जो नेबर्स मतलब कि जो लोग मिल रहे हैं आप उनसे पूछ रहे हो कि भाई कहाँ है रास्ता, तो आप उनसे क्या करो, पूछते पूछते आगे बढ़ रहे हो, है ना। जैसे आपको कोई मिल रहा है रास्ते में उससे पूछ रहे हो तो फिर आप आगे बढ़ जा रहे हो, फिर कोई रास्ते में मिल रहा है तो फिर उससे पूछ रहे हो और फिर आगे बढ़ जा रहे हो। तो ऐसे ही BFS में होता है।
BFS में आप पूछते पूछते आगे जा रहे हो, है ना। जैसे मेरे को, मैंने मेरे इनिशियली मेरे को ये था ज़ीरो ज़ीरो था, मैं पूछते हुए गया तो मेरे को मिल गया वन, मैं वन को इंक्रीमेंट करा तो मेरे को ये मिल गया, ठीक है। देन मैं गया आगे, मैंने इसको फिर से इंक्रीमेंट करा तो मेरे को ये मिल गया, देन मेरे को ये मिल गया। तो ये इसके नेबर्स हैं, ये इसका नेबर है, ये इसका नेबर है, एंड ऐसे नेबर्स में पूछते पूछते मेरे को अपना मिल गया शॉर्टेस्ट पाथ, ठीक है। तो मैं इसको एक बार यहाँ से हटा देता हूँ। तो BFS क्यों यूज़ कर रहे हैं ये आई होप आपको समझ में आ गया होगा। मेरे को नेबर्स के थ्रू पूछते हुए चलते रहना बस आगे, ठीक है। और जब मैं आगे चल रहा हूँ तो मेरे पे दो पॉसिबिलिटीज़ होंगे, या तो मैं इंक्रीमेंट कर रहा हूँ या तो मैं डिक्रीमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाली जो चीज़ थी जो मैंने यहाँ पे अनऑर्डर सेट बनाया, ये मैंने बता दिया था आपको कि क्यों बनाया, क्योंकि मेरे को डेड एंड्स में चेक करते रहना ना, जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूँगा कि भाई कहीं मैं अपना डेड एंड पर तो नहीं पहुँच गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला जो चीज़ है, ये मैंने क्या करा बेसिकली कि मेरे को जो मेरा इनिशियल स्टेट था, मैंने जो इनिशियल स्टेट था वही मेरा डेड एंड है। तो भाई अगर मेरा इनिशियल स्टेट ही डेड एंड है तो मैं तो आगे कभी जा ही नहीं सकता, तो उस केस में मैंने रिटर्न करा दिया यहाँ पे माइनस वन, ठीक है। उसके बाद क्योंकि मेरे को BFS यूज़ करना तो मैंने यहाँ पे एक क्यू बनाया, है ना, और क्यू में मैंने इनिशियली इस वाली स्टेट को पुश कर दिया जो कि मेरी इनिशियल स्टेट है, बहुत बढ़िया। उसके बाद यहाँ पे मैंने लगाया वाइल लूप। ये जो मेरा कोड है, ठीक है, ये टेम्पलेट है मेरा BFS का, ठीक है। तो BFS आपको आना चाहिए इससे पहले, है ना। तो BFS में क्या होता है कि जैसे क्यू है तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ ना कि भाई जब तक क्यू मेरा एम्प्टी नहीं हो जाता या क्यू का साइज़ ग्रेटर देन ज़ीरो है, करेंटली उसमें कितने एलिमेंट प्रेजेंट है वो मैंने स्टोर कर लिया अपने एलिमेंट उसमें एन में, ठीक है। तो ये मेरे एन जो है ये मुझे बता रहा है कि करंट एलिमेंट्स कितने हैं क्यू में, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, हर एलिमेंट के लिए current element in the sense कि नोट्स की मैं बात कर रहा हूँ। जैसे यहाँ पे मेरा ज़ीरो ज़ीरो था इनिशियली ज़ीरो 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 ज़ीरो, ठीक है। तो मैं इनिशियली तो इसके लिए ट्रैवर्स करूँगा, है ना, बट इसके अलावा यहाँ पे और भी हो सकते हैं, ऐसे ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, है ना, ऐसे नोट्स जो हैं वो उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो ऐसी कितनी नोट्स हैं उसको मैंने स्टोर करा लिया एन में, ठीक है, और उसको मैंने एज्यूम कर लिया अपनी करंट स्टेट। जैसे अभी तो इनिशियली मेरा ज़ीरो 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 यही मेरा करंट स्टेट है, तो वो मैंने कर दिया करंट स्टेट, उसको कर दिया क्यू में से पॉप, ठीक है। और मैं फिर मैंने चेक कर रहा हूँ कि क्या मेरी जो करंट स्टेट है अगर मैं टारगेट पे पहुँच गया, ठीक है, तो मैंने रिटर्न कर दिया नंबर ऑफ टर्न्स को, और अगर नहीं पहुँचा तो मैंने चेक करा उसके नेबर्स के लिए। अब ये जो पॉइंट है कि चेक करो मैं नेबर्स के लिए, ये वो वाला पॉइंट है कि भाई अगर आपको नहीं पता रास्ता कौन सा, तो आपको जो रास्ते में मिल रहे हैं आप उनसे पूछते हुए जा रहे हो कि भाई मेरे को कहाँ जाना है, ठीक है। तो आप अपने नेबर से पूछ रहे हो, जैसे जैसे मेरे को ज़ीरो वन ज़ीरो वन जो था, ठीक है, इसमें क्या हुआ, नेबर से पूछा तो उसको बताया कि ज़ीरो टू ज़ीरो टू पे मेरे को जाना था, है ना। तो उसने बताया कि भाई इसके बाद ना तुझे जाना है ज़ीरो टू ज़ीरो ज़ीरो पे, ठीक है। तो इसने बता दिया कि भाई तेरे को फिर इसमें जाना है, फिर इसने बताया कि फिर तेरे को जाना है ज़ीरो टू ज़ीरो टू पे, है ना, क्योंकि ये मेरा वन बन गया ऑलरेडी, तो मैं चला जाऊँगा टू पे, मेरे को मेरा आंसर मिल रहा है। तो ऐसे इसको पूछते हुए जाना, ठीक है। उसके लिए मैंने फंक्शन बना दिया एक, जिसमें मैंने अपना क्यू डाल दिया, करंट स्टेट डाल दी एंड सेट डाल दिया। सेट क्यों डाला है मैंने, ताकि मैं चेक करूँ कि डेड एंड पे तो नहीं पहुँच गया मैं कहीं, ठीक है। और एक ये जब हो जाएगा मेरा, क्या कहते हैं, ये जब मेरा प्रोसेस हो जाएगा तो मैं अपने नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ाए जा रहा हूँ, क्योंकि मैं एक एक लेवल्स कंप्लीट करते जा रहा हूँ ना। जैसे यहाँ पे मैंने इसके लिए सब पता कर लिया था, तो जब मैं सेकंड वाले पे जाऊँगा तो मेरे को अपने नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने पड़ेंगे ना, जैसे मैंने जो पहले वाला एग्जाम्पल था उसमें दिखाया था, ठीक है। एंड अगर कुछ नहीं आया तो रिटर्न कर दिया माइनस वन, ओके। अब ये जो चेक फॉर नेबर्स है इस वाले को समझते हैं ज़रा। देखो यहाँ पे मैंने एक फॉर लूप लिखा हुआ है। फॉर लूप क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि मेरे पास चार वैल्यूज़ है ना, ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, चार वैल्यूज़ है। इन चार वैल्यूज़ के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि एक बार इंक्रीमेंट कर रहा हूँ तो इंक्रीमेंट करूँगा तो वन आ जाएगा, एक बार डिक्रीमेंट कर रहा हूँ, डिक्रीमेंट कर रहा हूँ तो नाइन आ जाएगा। सिमिलरली इसको भी इंक्रीमेंट कर रहा हूँ, इसको भी डिक्रीमेंट कर रहा हूँ, इंक्रीमेंट कर रहा हूँ, डिक्रीमेंट कर रहा हूँ, है ना। तो वही चीज़ मैंने लिखी है कि यार जो मेरी करंट स्टेट है, ठीक है, करंट स्टेट का जो फर्स्ट कैरेक्टर होगा, जैसे इनिशियली मैं ज़ीरो के लिए प्रोसेस कर रहा हूँ तो ज़ीरो को मैं क्या करूँगा, पहले इंक्रीमेंट करूँगा, डिक्रीमेंट कर रहा हूँ, तो ज़ीरो का जो इंडेक्स होगा वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो। देखो यहाँ पे zero one two and three, ठीक है, तो इसका इंडेक्स आ गया ज़ीरो। तो करंट कैरेक्टर जो होगा मेरा, करंट कैरेक्टर, उसको मैंने स्टोर करवा लिया, इसमें एक वेरिएबल बना लिया कर कैर, उसमें मैंने करा लिया। अब मेरे को यहाँ पे परफॉर्म करने दो ऑपरेशंस, कौन से दो ऑपरेशंस है, एक बार इंक्रीमेंट करो, एक बार डिक्रीमेंट करो। तो इंक्रीमेंट करने के लिए क्या करा मैंने, एक नया कैरेक्टर लिखा है यहाँ पे। इंक्रीमेंट करने के बाद जो मेरे को कैरेक्टर मिलेगा वो हो जाएगा इन कैर। वो क्या हो जाएगा कि अगर मेरा करंट कैरेक्टर नाइन है, ठीक है, तो अगर मेरा करंट कैरेक्टर नाइन है तो नाइन को इंक्रीमेंट करेंगे तो यहाँ पे देखो नाइन में अगर मैं प्लस वन कर दूँ इंक्रीमेंट करने के बाद, तो क्या मेरे को यहाँ पे दस मिल जाएगा? दस तो मेरे को मिल ही नहीं सकता ना भाई, क्योंकि व्हील्स पर जो नंबर्स मेंशन है वो ज़ीरो से लेकर नाइन तक है। तो अगर मेरे को यहाँ पे दस मिल रहा है तो घूम के मेरे को वापस ज़ीरो पे जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने वही लिखा है, ये होता है मेरा आई टर्नरी ऑपरेटर होता है, ठीक है। तो अगर मेरे को ज़ीरो मिल नाइन मिल गया तो मेरे को वापस जाने जाना ज़ीरो पे, और अगर मेरा नाइन के अलावा कोई नंबर है तो सिंपली उसको कर दो आप प्लस वन, ठीक है। अब इस चीज़ को ना आप एक और तरीके से लिख सकते हो, ठीक है, वो मैं अभी आगे बताता हूँ। और सिमिलरली डिक्रीमेंट के लिए क्या हो जाएगा, अगर मेरे को यहाँ पे मिल गया ज़ीरो तो ज़ीरो में से अगर मैं माइन वन माइनस कर दूँ तो क्या मेरे को माइनस वन पे जाना है? माइनस वन तो भाई नेगेटिव नंबर हो गया ना, इस पर तो मैं जा ही नहीं सकता। तो ज़ीरो को डिक्रीमेंट करने के बाद ज़ीरो के पीछे वाला जो नंबर्स होगा वो होगा नाइन। तो यहाँ पे देखो अगर मेरा करंट कैरेक्टर ज़ीरो है तो उसका डिक्रीमेंट वैल्यू जो होगी वो होगी नाइन, और अगर नाइन ज़ीरो के अलावा कुछ भी है तो सिंपली डिक्रीमेंट कर दो। अब मेरे को दो मिल गए, मतलब इंक्रीमेंट करने के बाद कौन सा नंबर है वो मिल गया, एंड डिक्रीमेंट करने के बाद जो है कौन सा नंबर आएगा वो मिल गया। जैसे कहाँ गया वो मेरा, हाँ जैसे इसके लिए था मेरे पास ज़ीरो एंड इसके लिए था मेरे पास एक था नाइन। तो इसके लिए दो पॉसिबिलिटीज़ कौन सी हो सकती हैं कि अगर मैं सिर्फ फर्स्ट वाले को देखूँ तो ये हो जाएगा मेरा, एक मिनट पहले मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ सबको, ठीक है, तो ये हो जाएगा मेरा वन ज़ीरो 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 और एक हो जाएगा मेरा नाइन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो मेरे को ये दो पॉसिबिलिटीज़ मिल गई इनिशियली, जिसमें मैंने सिर्फ फर्स्ट कैरेक्टर को देखा है, ठीक है। तो ये दो पॉसिबिलिटीज़ मिल गई, ठीक है। मैंने क्या करा कि जो मेरी आ, सबसे पहले मैंने इंक्रीमेंट वाली जो स्टेट रही होगी, यानी कि ये वाली जो स्टेट रही होगी, इसके लिए मैं गया भाई पहले, ठीक है। अब इस वाले को पूछना है अपने नेबर से, फिर ये वाला पूछेगा अपने नेबर से, ठीक है। अब अगर ये वाला जो है ये अपने नेबर से पूछते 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 डेड एंड में पहुंच गया, तो यहाँ से तो मतलब मेरे को कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। सिमिलरली अगर ये वाला जो है ये भी अपने नेबर से पूछते पूछते आगे बढ़ता जा रहा है और अगर इसको भी कोई डेड एंड मिल गया तो ये भी ख़त्म हो गया, ये तो जा ही नहीं पाएगा आगे, है ना। तो ऐसे बस मेरे को करते जाना है, जो पॉसिबिलिटीज़ निकल रही हैं वो अपने नेबर से पूछते जाएंगे। तो यहाँ पे क्या करा मैंने, पुट कर दिया अपने नए कैरेक्टर को back in the current state, है ना। जैसे यहाँ ने यहाँ पे करा था, ज़ीरो की जगह यहाँ पे वन आ गया था एंड यहाँ पे ज़ीरो की जगह नाइन आ गया था। तो अभी मैं इंक्रीमेंट वाले के लिए कर रहा हूँ, तो करंट स्टेट की जो आईथ इंडेक्स पे जो वैल्यू होगी वो अब रिप्लेस हो जाएगी इन करंट से, ठीक है। और फिर मैं क्या चेक कर रहा हूँ, S T dot find current state equal equals to S T dot end, मतलब मैं ये चेक कर रहा हूँ कि ये जो मेरी वैल्यू आई है क्या ये मेरे उस सेट में प्रेजेंट है जिसमें डेड एंड्स है। तो अगर वो प्रेजेंट नहीं है तो उसको मैंने क्यू में पुश करा दिया और इंसर्ट कर दिया अपने वापस इस डेड एंड में। वापस मैं डेड एंड में क्यों इंसर्ट कर रहा हूँ, ताकि मैं वापस इस वाले पे ना आऊँ, है ना। क्योंकि अब मैं, क्योंकि ऐसा ही है कि जैसे आप अपने एक नेबर से आप पूछ चुके हो और आप आगे बढ़ गए, तो भाई वापस घूम के उससे फिर से थोड़ी ना पूछने आओगे, उसने ऑलरेडी बता दिया ना आपको रास्ता कि मेरे को कहाँ जाना है, कि आगे जाना है भाई, आगे जाना है तेरे को, तो वापस घूम के थोड़ी ना उससे बार बार पूछोगे। तो ये तो मेरा डेड एंड हो गया, तो इसको लिए मैंने इसको वापस इसमें डाल दिया। अब इससे मेरे को नहीं पूछना, तो मैंने इसको अपने सेट में डाल दिया, ठीक है, ताकि मैं वापस घूमकर इस वाली स्टेट में ना आऊँ। ये जो वन ज़ीरो ज़ीरो वन है, इससे अगर मैं आगे बढ़ गया ना तो वापस इस पर घूम के ना आ जाऊँ, इसलिए मैंने इसको डाला, ठीक है। और सिमिलरली जो मेरा डिक्रीमेंट है उसके लिए भी मैंने कर दिया, सिमिलरली सेम ही है ये कि मैंने क्यू में पुश कर दिया एंड क्यू में पुश कर दिया एंड इंसर्ट कर दिया अपने सेट में, ठीक है। आ, उसके बाद क्या है कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ बैक ट्रैक, यानी जब मैं वापस जा रहा हूँ तो बैक ट्रैक करना है मेरे को, है ना, कि भाई मेरे को इस वैल्यूज़ को, जैसे अगर मैं आप यहाँ पे मैं चलते जा रहा हूँ, मेरे को डेड एंड मिल गया, तो इस वैल्यू को वापस ज़ीरो कर दो और एक नए, आप कह सकते हो एक नई स्टेट से स्टार्ट करो। तो अब मैं स्टार्ट करूँगा फिर इसके लिए, फिर इसके लिए, है ना। ये जो मैं आगे बढ़ रहा हूँ ना कि इस पे पहुँचने के बाद मेरे को डेड एंड मिल गया तो उसको वापस ज़ीरो कर दो, फिर इसमें जाओ, फिर इसमें जाओ, ये हो रहा है with the help of loops. यहाँ पे देखो एक लूप प्रेजेंट है ना, यहाँ पे देखो ये वाला एक लूप प्रेजेंट है, तो ये चार बार चल रहा है ना, फर्स्ट इंडेक्स के लिए, सेकंड इंडेक्स के लिए, ऐसे करते करते, ठीक है। और क्यू में जो वैल्यूज़ आ रही हैं वो अपने नेबर से पूछती जा रही हैं बस। हाँ, तो मैं एक चीज़ बता रहा था कि ये वाली जो चीज़ है, आ, इसको आप कैसे कर सकते हो कि एक चीज़ यहाँ पे ये हो सकती है कि आपको इंक्रीमेंट करना है ना, तो इसको आप कैसे कर सकते हो कि जो मेरा आपका कैर इंक्रीमेंट कैर होगा वो ऐसा हो सकता है कि आपका जो करंट कैर है उसमें मैंने कर दिया प्लस वन और प्लस वन करने के बाद मॉड्यूलो कर दिया उसको टेन से, ठीक है। तो अब क्या होगा कि जो भी वैल्यू होगी ना वो टेन के बीच में ही रहेगी, मतलब ज़ीरो और नाइन के बीच में रहेगी। जैसे मैं अगर बोलूँ नाइन मॉड्यूलो मेरा कितना होता है टेन, तो वो होता है मेरा नाइन ही होता है, है ना। अगर मेरी वैल्यू मान लो वैल्यू जो है टेन आ गई, तो टेन पर क्या था, घूम के मेरे को जाना था ज़ीरो पर, तो टेन मॉड्यूलो टेन मेरा जो होता है वो होता है मेरा ज़ीरो, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। सिमिलरली अगर मेरे को डिक्रीमेंट के लिए करना हो तो डिक्रीमेंट के लिए आप कैसे कर सकते हो, यहाँ पे कैर डिक्रीमेंट के लिए मैं कैसे कर सकता हूँ, जो मेरा करंट कैरेक्टर है उसको मुझे क्या करना है, डिक्रीमेंट करना है ना, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, जो मेरा करंट कैरेक्टर है उसमें मैंने मन माइनस वन करा, ठीक है, देन मैंने प्लस टेन करा एंड इसका मैंने मॉड्यूलो ले लिया टेन से। अब भाई ये क्या कर दिया मैंने, माइनस कर रहा हूँ फिर प्लस कर रहा हूँ। तो इसको देखो, आम, जैसे मैंने बताया था कि ज़ीरो है, ज़ीरो में अगर आप माइनस वन करोगे तो आपका नाइन आना चाहिए, ठीक है। तो इसको एक बार करके देखता हूँ मैं। ज़ीरो में जो मैंने आपको फॉर्मूला लिखा है, ज़ीरो में मैंने करा माइनस वन, देन मैंने कर दिया प्लस टेन, ठीक है। तो ये आ जाता है मेरा माइनस वन प्लस टेन, ठीक है, ये ये आ जाएगा मेरा, चल नहीं रहा ये ढंग से, हाँ तो ये आ जाएगा मेरा, क्या आ जाएगा ये नाइन आ जाएगा। एंड अगर मैं नाइन का मॉड्यूलो करूँ टेन से, एक बार मैं इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ यार, अगर मैं नाइन का मॉड्यूलो करूँ टेन से तो मेरा आएगा वापस नाइन। तो देखो ज़ीरो से मेरे को वापस आ गया ना नाइन। तो यहाँ पे दो चीज़ें कर सकते हो आप, या तो आप टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ करो या तो आप इस वाले का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो एंड इसको मैं कर देता हूँ एक बार सबमिट, ठीक है। तो ये हो गया है मेरा एक्सेप्टेड, बहुत बढ़िया। एंड इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी वो क्या आएगी, तो यार आप एक चीज़ सोचो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आ सकती है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था वैसे, हम्म आई गेस मैंने उसको इरेज कर दिया है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था कि जो मेरा ग्राफ बनेगा ना उसमें कितनी नोट्स हो सकती हैं, ten to the power four nodes हो सकती हैं उसमें, वर्स्ट केस में मैं बात करूँ, ठीक है। और वर्स्ट केस में क्या हो सकता है कि आपको जो है स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक पहुंचने के लिए हर नोड को ट्रैवर्स करना पड़ा है। तो वर्स्ट केस में आप ten to the power four nodes पे जा जा के पूछते रहोगे कि भाई कहाँ जाना है मेरे को, कहाँ जाना है, है ना। तो इस केस में ये हो गया मेरे time complexity ten to the power four, जो कि हो गई मेरी वर्स्ट केस में, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी इतनी हो जाएगी।
है ना। आ, जैसे आप गए पहले नेबर पे पूछने, फर्स्ट नोड जो होगी तो पता चला कि भाई ये तो डेड एंड है, नहीं जाना, फिर दूसरे, फिर पता चला कि डेड एंड है, फिर तीसरे, फिर पता चला डेड एंड में, ऐसे करते करते आप ten to the power four तक जा सकते हो। मतलब आपका जो सेट मैंने बनाया था ना यहाँ पे, सेट मैंने जो बनाया था यहाँ पर, इसमें ten to the power four आपके नोट स्टोर हो सकते हैं, ठीक है। तो इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी और आ, क्या कहते हैं आप, time complexity ten to the power four तक हो सकती है। तो ये काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन था, आप इसको एक बार रिवाइज़ करना और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you.